गुड मॉनिंग स्टुडेंट्स, प्यारे बच्चेओ, अज मैं तो डेली पंजाबी विशेदी दूसरी जमातले के हाजरा, जिस दे विच असी पाथ दो वारे पडांगे, जिस दा नाम है गुणकारी दोस्त, गुणकारी मींच गुणा नाल पर हुई कोई चीज जो साडे पार्त देही माजल विच एक बहुत सोनी जगा है चमबा, जित्थे शात्मई बातावर्न मनमोहक द्रिश अते सुहावना मौसम हुंता है, गुर्शर्न जो के एक सरकारी मुलाजम सन दी बदली चमबे विच कर दित्ती गई, ओहु अपनी मा अते अपनी पतनी नाल उत्थ से आ गई उननों सरकार वलों एक बहुत खुला मकान दित्ता गया, इस मकान विच एक बहुत वड़ा अते सोना जिहा बाग सी, पार्त विच की दित्ता गया के गुर्शर्न नादा एक व्यक्ति सी जो के सरकारी मुलाजम से, मुलाजम इंपलॉय कर्मचरी, जिस दी बदली हिमाचल परदेश दे चमबा विखे कर दित्ती जन्दी है, जिठो अपनी मा ते पत्नी ना ओंदा है, अते सरकार वलों उसनों रहन दे ले एक मकान दित्ता जन्दा है, जिस दे विच बहुत सोना एक भाग सी, भाग पाव गार्डन सी इक साल बाद उन्ना देकार इक प्यारी जही बच्ची ने जन्म लेया, उस बच्ची दा नाम उन्ना ने रख्या सिम्रन, गुर्शेर्ण अते उन्ना दी पत्नी ने सोच्या के क्यों ना इस खुशी विच कुझ रुख लाए जान उन्न एक साल बाद गुर्शेर्ण देकार इक बच्ची जन्म लेंदी जिस दा नाम रख्या जान्दै सिम्रन, और गुर्शेर्ण अतो दी पत्नी सिम्रन दे जन्म दी खुशी दे विच कुझ रुख लाउन्वारे सोच दे हन, उन्ना दा सोचना सीके, रुख जिंदगी दिन्देहन इसले इक नमी जिन्दगी दा स्वागत रुख बीज नाल होना चाहिदा है, उन्ना अपने बाग दे माली नार सला करके चार बीज मगवाई, ए सन सेव दा बीज, केले दा बीज, निम्म दा बीज, अते तूलसी दा बीज, एन्ना चारा बीज जानू नेडे न क्योंकि रुखां तो ही सानू साल एंदेली ऑक्सिजन मिल दिया, रुखां तो ही सानू अलग लग तरा दे फालफुल मिल देने, और रुखां तो ही जडियां अलग लग बीमारियां ने, उन्ना तो दवाणय बणाओं देले, उन्ना दे इलाज ले दवाणय बणाओं दे बीज रुख लगाके ता फिर उहो अपने माली तो बागदे माली तो चार बीज मगवांदेने सेव केले निम और तुलसीदा जिसनु उहो बागदे विच नेडे नेडे ही लगा दिन्दे हनु जल्दी ही एनना बीजां विच दोस्ती हो गई उहो चारे एक दूसरे नू फिर उहो चारे अपने वारे एक दूसरे नू दास देने सेव दे वीज ने केहा मैं इक फाल वाले रुख दा वीज हा जदो मैं वड़ा हो जामागा ता मेरे उपर रसीले सेव लगणगे मेरे फल खान नू स्वार ता हुंदे ही हन नाल ही सेहत मांद बणाओंदे हन मेरे फळांदा रास पीन नाल बिमार वंदे नू ताकत मिल दी है हुण इन चारे वीज अंदे विच्चों सेव दा वीज पहलना अपने वारे दलते है कि मैं एक फाल वाले रुख दा वीज जदो में वड़ा हो गया ता फेर मेरे उपर रसीले सेव लगणगे रसीले पाव रा ताकत है हो काट जान दी है ता जेकरों मेरे फळा दा रास पीन दे है ता ओसे नाल बिमार बंदे नू ताकत मिल दी है उस दे शरीर दे विच एनरजी पर जन दी है हुन केले दा वीज बोलया सेव तो बाद केले दा वीज अपने वारे दास दे है सेव प्रा तैनों मिल के बहुत खुशी होई मैं केले दा वीज हां, मेरे उपर केले दे फल गुच्छय विच लगदे हन, एहे खान विच बहुत स्वाद हुन दे हन, केला खान नाल, स्रीर विच खून दी कमी नू पूरा किता जा सकदा है, मेरे खून दी छिल्लड दा रास, पीन नाल, स्रीर नू जहरीलेपदार था तो मुगत रख्या जा सकदा है, मेरे रुख दे पत्ते, बहुत वड़े वड़े हुन दे हन, कई लोग दा एना उत्ते राख के पोजन भी खान दे हन, उन केले दा भीज सेव नू की कह रहा, कैना प्रात तेनों मिल के बहुत खुशी होई, उन कैना मैं अपने वारे दासना कि मैं भी एक केले दा भीज हा, जिस दे उपर जड़े फालने हो गुच्छा दे विच लगदेने, गुच्छे पाव के बंचस दे विच लगदेने, जड़े तेरे तरह ही खान दे विच दा स्वाद हुन दे ही हन, नाल ही की कहन दा, कैना जेकर कोई मैंनों खान दा है, तो ज जड़े साधे श्रीर दे बिच जहरीले पदार्थ ने उनना तो भी कन श्रीर जड़ा हो मुक्त हो जानदै, फ्री हो जानदै एस तो इलावा जड़े केले रुक दे पत्ते ने ओ भी वड़े वड़े होंदे ने कई लोग इना ते राख के पोजन भी खान दे हैं निम्मदा बीज उनना दियां गल्ना सुनके बोल्या, उन जड़ो केले और सेवने अपने वरे दसता, ता निम्मदा बीज जड़ो ओदे कोल्चुप बेठा सी ओवी दसते अपने वरे, प्रावो मैं जड़ो रुख वनागा ता मैंनू वी फाल लगनगे पर ओओ स्वादने संगो कोडे हुंदे हन, पर हां इसके बावजूद भी ओओ तो अड़े फणा दी त्राही लावदाएक हन, मेरे रुख दा फल बहुत सारियां, बिमारियां, जिमें मलेरिया, शूगर दी बिमारी, बुखार, चामडी दे रोग, आद नू दूर करदा ह इस फालदा रास, मच्छरा, अते कीड़या नू पजाओन लई भी इस्तेमाल किता जानदा है, प्यारे बच्यों, असी निम दे रुख बारे चोथी जमार दे विच, साड़े रुख पाठ दे विच भी पढ़ चुके हैं, तो इस तरह किया है कि जड़ा निम है, हुनो निम दे विच गी दास रहा, कि मेरे रुख दे जड़े फाल ने, ओ कने बहुत सारी बिमारिया नू ठीक करन दे ली वर्ते जानदे, जिस तरह मलेडिया, सुगर दी बिमारी, बुखार, चामडी दे रोग, आद नू केंदे, निम दे फलादे रास दे नाल दूर किता जान इस्ते माल पावब वर्ते जानदे, जूज किता जानदे, मेरे रुख दी छिलड भी कई द्वान्यां विच बर्ती जानदी है, मेरे रुख दी दातन, करन ना, दंदा नू कीडा नहीं लगदा, अते मुझबूती मिल दी है, एस तो इलावा किया है, कि जेकर असी निम दे रुख दी छिलड, ओ कई बिमारियां दे इलाज दे जनी द्वान्यां बंदी ने ओस दी विच भी बर्त दिया, और जदो असी निम दे रुख दी दातन कर दिया, तो ओस दी ना, साड़े दंदा नू कीडा नहीं लगदा, तो इस तो इलावा दंदा नू होन वाली होर बि देव ने पुचिया, तू केड़े रुख दा वीज हैं? एहे सुनके ओहो बीज खौली जहे बोलया, मैं किसे रुख दा वीज नहीं, मैं ता तुलसी दा बीज हां, मेरे उत्ते कोई फाल नहीं लगदा, सिर्फ पत्ते ही होंदे हन, एहे कहके ओहो कुज उदास हो गया पूर जब चारे वीज जांडे विच्चों, तिनने वीज अपने वारे दस देने, ता चौथा वीज चुप रहांदे, चौथा वीज केड़े तुलसी दा बीज, तो उसनों चुप वेठा वेक के से पुच दे, कि तू अपने वारे दस तू केड़े रुख दा बीज है, तो तुलसी द भीज जड़ा होली जहें बोलदा कि मैं किसी रुख दा भीज नहीं। मैं तो तुलसी द भीज आँ कि जदो मैं वड़ा हो गया तो मेरे उपर कोई फालबी नहीं लागदा सिर्फ पत्ते ही होंदी हैं। ईक खेके वो उदास हो जाँ दे क्योंकि उसनु की लगज़ा है कि जड़ी मेरे बाकी दोस्त ने उन्ह दे फाल भी बहुत ज़यादा कम आउन्दे ने उन्ह दे छिल्लळ larger भी बहुत ज़यादा कमा आउती है कि होन मे अपने दोस्तनों अपने वारे की दस्ता एहे वेह के बाकी वीज़ानों चंगा ना लगा केले दे वीज़ने केहा जे तेरे ते फाल नहीं आँदे जान तू रुख नहीं बांदा ता फिर की हो गया हर एक चीज दी अपनी खासियत हुंदी है कोई भी किसे तों काट नहीं हुंदा तू साननों दस तेरे वीज़ की गुण हन केले दी गल सुनके तुलसी दे वीज़नों कुझ होंसला जहा होया ओहो कैन लगा हुन देखो की है के बाकी वीज़न चंगा क्यां नहीं लगदा क्योंके ओ चारे आपस दे वीज़ दोस्त सान हुन उनन दे एक दोस्त उदास बैठा तो आप भी चारे ने जड़े उदास हो जान देने पर केला उसनों कहन दे कि फेर की होया जि तेरे ते फाल नहीं आओ दे कहना तेरे वीज़ भी ता कोई ना कोई गुण होबेगा क्योंकि देखो वेटे कि जड़े इस नेचर ने कोई भी चीज बनाई है चाये वो मनुख है पेड़ पॉद्दे ने पसू पंची ने हार एक दे अपनी खासियत है हार एक दे वीज़ कोई ना कोई क्वाल्टी है ते एस तरा जदो केला उसनों समझा होँदे है कि तेरे वीच भी कोई ना कोई गुण जरूर होवेगा ता फिर की हुँदे कि तुलसी दे वीज ने कुझ होंसला हुँदे कुझ हिम्मत आउंदियो दे वीच ता फिर ओह केहन लगगा हुन तुलसी दे वीच कह रहा जदो मैं वड़ा हो मागा ता मेरे उपर हरे हरे छोटे छोटे पत्ते आ जानगे हिंदुआ वीच ता मेरे पूजा कित्के जानदी है पर मैंनों सारे तर्मादे लोक बिना पेदपाप्तों पसंद कर दे हन उस दी वजा एहे है के मेरे पत्ते बहुत गुणकारी हन मेरा सेवन दिमाग तेज करदा है एहे पाचन शक्ती नूँ भी मजबूत करदा है सर्धियां विच जे मेरे पत्या नू चा विच उबाल के पिता जावे ता सर्धि जुकाम तो निजात पाई जा सकदी है एनना नू चवाउन नाल मू भीच होए छाले भी ठीक गित्या जा सकदे हैं एहे अखा धी रोश्नी नू भी तेज रखदे हैं मू तुलसीदा वीच की दास्तरियां के जोद में वड़ा हो गया ते मेरे उपर हरे हरे छोटे छोटे पत्ते आजानगे कैने हिंदू तरम दे जड़े लोक ने ओहो मेरी पूजा भी कर देने पर एस तो इलावा जड़े बाकी तरम दे लोक ने ओह भी मैंनू बिना किसे पेड़ पाप तो बिना किसे पार्शल्टी तो मैंनू पसंद कर देने उस दी बजा बजा मतलब कारण किया है कि तुलसी दे पत्ते ने जड़े हो बहुत ज़्यादा गुणकारी हों दिने साड़े ली वेनिफिशियल ने हो कि जिस तरह जदो असी उनना नो खान दी हां सेवन करना खाना तो उस दिना साड़ा दिमाग तेज होंदा है जड़े स तुलसी दे पत्ते नो चाँ विच ओवाल करके एसी पिन दे हां ता उसने साड़ी जो काम तो भी निजाद पाई जा सकदे निजात पौना चुटकारा पाया जा सकदे आसी ठीक हो जान्दे हां एस तो इस तो इलावा जे कर किसे कार्न करके साड़े मूदे विच शालנה हो तो जेकर असे तुलसी दे पत्या नूच बॉंदेयां तो ओ छाले भी ठीक हो जांदेने ते नाली जड़े तुलसी दे पत्या ने ओ साड़े आखांदी रोष्णी नूँ वितेज रखदेने इक दूज्ये वारे जान के सारे बहुत खुश होए रोज उनना नूँ पाणी अते चंगी देखपाल मिल दी है वेखदे ही वेखदे सिमरन अते रुख सारे वड़े हो गए सिमरन रोज अपने दादी मा नाल श्राम नूँ बाग विच अंदी अते खेड़ दी है एना चारा रुखा अते पौध्या नूँ उहो बहुत प्यारी लग दी है यूँ समा बिटन दी नाल की हुनदे पहला तै एक चारे अप एक दूजर बाघ जानके खुश हो जान दी ने फिर हारोज उन्हान नूँ पाणी मिल दय चंगी खुराक मिल दय देखपाल हुन दी उन्हान दे फिर समा बितन दी नाल होली होली जडे सिमरन और रुख सारे वड़े हो जान्देने। उन सिम्रन अपनी दादीनाल हारोज शामनू बागडे विच्छान दिये। उते खेड़ दियो, खेड़ दी होई उन्ना चारा रुखा नू इस तो लावजडे पॉद्देने उन्ना सारा नू बहुत ज्यादा प्यारी लग दिये। एक दिन उहो ब विच ना आई। उसदे मम्मी पापा दियां गल्ला तो पता लगा के उसनों बुखार अति सर्जी जुकाम हो गया है। एहे सुनके सारे उदास हो गयी। निम्म दे रुखने किहा मैं अपने फलादे रासनाल सिम्रन दा बुखार उतारन दी कोशिश करदा हा। जदो सिम् ओहो रस पीता तो उसदा बुखार कटना शुरू हो गया। उन एक दिन की होया कि सिम्रन बागदे विच नहीं है। और सारे रुखा पाद्यान उसदे मम्मी पापा दिया गल्ला तो पता लग दे कि सिम्रन जडी बिमार हो गया उसनों बुखार और सर्दी जुकाम हो गया तो फिर होई सुनके सारे उदास हो जांदेने क्योंकि उनननों सिम्रन बागदे विच खेड़ दी होई प्यारी लग दिया। तो निमार रुख की कहना है। कहना मैं अपने फलादे रस नाल सिम्रन दा बुखार उतारांगा। ठीक है उदे विचे मैं कोशिश कर दा हां। तो फिर ज़दो सिम्रन नुम नेम दे फलांदा रस दितता जानतो उस दे नाल उस दा बुखारा जड़ा उकटना शुरू हो जांदे। फिर उस दी दादी माने उसनों तुलसी दे पत्ते उवाल के चाब नाके दित्ती। उस दा खांसी जुकाम भी दूर हो गया। जिस् सिम्रन नुम चाब चुबाल के तुलसी द पत्ते दिन दिये तो दा खांसी जुकाम ठीक हो जांदे। ते फिर सिम्रन जड़ियो अपने आपने कुझ चंगा कुझ वेटर मैसूस करन लग दिये। सिम्रन नुमुन कुझ चंगा लग रहा सी पार उस दे श्रीर विच कुझ कमजोरी आ गई सी। शाम नुम सिम्रन दी मम्मी ने कुझ सेवा दा जेडा उना दा नौकर बाग वाले रुखतो स्वेरे तोड के लिए आया सी रासकड्या अत्ती सिम्रन नुम किहा एहे पील वेटर सिरीर विच ताकत आवेगी। अत्ती साच मुझ अगली दिन सिम्रन अ अपने आपनु कुझ ठीक महिसूस करन लगी। उनकी उंदै कि सिम्रन दा बुखार कट जैन धे खांसी उजा ठीक हो जैनर पर फिर भी उधिस रीर दे बीच जड़ी हो कमजोरी आ जन दे बीक नैस आ जन दिया। तो फिर सिम्रन दी मम्मी की कर देने किन। नौकर तो सेव मनगवां देने और इन्ना सेबंद आरास कड के ओ सीम्रन नू पीँ देने जिस्ना जडी सेम्रन है ओह अगले दीन ही कुछ अपने आपनूी ठीक rifाम्ण लग धी जेकर सेबंद आरास questo Wakanda जेकर आसी भीमार हुँद धेया तो साडी श्रीर दे विच सेबन अरास पीन दिनन ताकत आ जान दिये। एसे तरह सिम्रन जडियों अपने आपनों पहलना तो ठीक मैंसूस करन लग दिये। सवेर दे नाश्टी विच मम्मी ने उसनों दुद्ध दे नाल केला कट के दित्ता अते किहा सिम्रन वेटा केला खाले। इस नाल तेरे श्रीर विच खून वदेगा अते फिर तु विमार नहीं हो मेंगी। सिम्रन ने उन्ना धा कहना मन के केला खाले। अगले दिनों दे मम्मी की कर दिने के सवेर नों नाश्टे दे विच केला खाले दिने। क्योंगी जदों सि केला खान दियां ता केला जड़ा उसाड़े श्रीर दे विच जड़े खून दी कमि, बलाड़ दी कमि हो जान दी उसनू पूरा कर दा है। एसे तरह सिम्रन की कर दियां के अपने मम्मी दिगाल मानने के केले नों खाले दियां ते जड़ों उहों पूरी तरह ठीक हो जान दियां जड़ों उहों पूरी तरह ठीक हो गई ता फिर पहला दी तरह बाग विच खेड़न आई। उसने आके सारे रुखां ते पौध्द्यान दा तनवाद किता अते केहा मेरे प्यारे दोस्तों तुसे मेरी बिमारी विच मेरा बहुत त्यान रख्या है मैं तो अन्नों बहुत प्यार कर दी हैं सारे रुख खुशी ना चूम उठे उन जद सिमरन पूरी तरह ठीक हो जान दे तो दुबारा भाग विच खेड़न हो दिया फिर भाग दे विच आके ओ सारे रुख ते पौधन ता नवाद कर दिया के तुसे सारे मेरे प्यारे दोस्तों जिन्ना ने तुसे मेरी बिमारे दे मिच मेरा त्यान रख्या और मैंनों ठीक तंदरुस्त करंदे विच मादिद कीती एसले मैं तो अनुसावनों बहुत प्यार कर दिया शिमरन दिया एह गल्ला सुनके जार जिड़े सारे पौधने और रुखने ओ खोशीना चुमन लग जान दिने प्यारे वच्चियों पाठ दे विच की दस्या गया है कि पाठ दे विच गुण कारी दोस्त केड़े सी सेव केला निम और तुलसी जड़े हम एश्या साघी माद्द कर देने और अपने गुणादे नाल सानू तांधरुस्त रख देने और नाल ही साड़े बातवर्ण नो भी शुद रख दे हैं इस तरह सानों सारे इनना गुण कारी दोस्तां दा सतकार करना चाहिदा है और सानों बाद तो बाद जड़े रुखने हो लगोने चाहिदी हन आस कर दियां बेटे क्या आप तोंनों सबनों समझा आगया होबेगा पार्थ चंगीत ना तन वाद